तो देखिए इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में खेलो इंडिया यूथ गेम्स जो अभी हुए थे छठवां संस्करण, उसमें टॉप पे कौन रहा? तो आंसर होगा महाराष्ट्र। तो खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2024 की हम बात कर रहे हैं। इस बार ये इसका छठवां संस्करण था जो कि 19 जनवरी को शुरू हुआ था, 31 जनवरी 2024 तक ये चला। कहाँ पे हुआ था आपको पता है? तमिलनाडु में। तमिलनाडु के चार शहरों में हुआ था, चेन्नई, मदुरई, त्रिची और कोयम्बटूर में। और इसका शुभंकर मैस्कॉट क्या था? वीर मंगाई था। और इस बार इसमें स्क्वैश को भी शामिल किया गया था, ये भी ध्यान रखना। और टॉप कौन रहा, ये हमारा प्रश्न है। तो महाराष्ट्र इसमें टॉप पे रहा है। चलो फिर बताओ, आ, खेलो इंडिया विंटर गेम्स 2024 का शुभंकर क्या है? इसका मैस्कॉट रिलीज कर दिया गया और यही प्रश्न मैं आपको बोल रहा था कि मैं आगे बताऊंगा आपको। तो आंसर तो इसका होगा शीन ए शी. तो हम बात कर रहे हैं खेलो इंडिया विंटर गेम्स की, 2024 में ये इसका चौथा एडिशन है। अभी फरवरी में होंगे ये, कहाँ पे? जम्मू कश्मीर और लद्दाख दोनों जगह होंगे। और शुभंकर शीन ए शी है जो कि एक हिम तेंदुआ है, जिसे लद्दाख में शीन ए शी या शान नाम भी दिया गया है। अब तो अगला प्रश्न पूछ रहा है, अभी हाल ही में किस भारतीय मुक्केबाज ने यूएसए इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप को जीत लिया? तो आंसर होगा मनदीप जांगड़ा ने। भारतीय बॉक्सर है ये मनदीप जांगड़ा, और अभी इन्होंने अमेरिका में नेशनल बॉक्सिंग चैंपियनशिप को जीत लिया है। इन्होंने फाइनल में किसे हराया? अमेरिका के ही गैराल्डो एस्क्विवेल को हराया है। ये भारत में किस राज्य से हैं? तो हरियाणा से हैं ये। इन्हें 2015 में अर्जुन अवार्ड मिल चुका है। नाम मनदीप जांगड़ा है। तो इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं, हाल ही में पहले F I H five S पुरुष विश्व कप का खिताब किसने जीता? तो उत्तर होगा नीदरलैंड। और ये इसका पहला संस्करण है, तो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट मार्क करना है। अच्छा, इससे पहले जो टूर्नामेंट हुआ था वो वुमेन्स वाला था, ये मेंस वाला है, पुरुषों का है, तो ये थोड़ा सा डिफरेंस याद रखना। लेकिन आपके लिए एक अच्छी खबर यह है कि दोनों को नीदरलैंड ने ही जीता है, तो आपको टेंशन नहीं लेना। लेकिन अगर एग्जामिनर ने आपके साथ खेल कर दिया कि वो विजेता ना पूछ करके उप विजेता पूछ ले, रनर अप पूछ ले, तो फिर आपको ध्यान देना पड़ेगा। इसमें पुरुषों की हम बात कर रहे हैं, नीदरलैंड तो विजेता रहा, लेकिन किसे हराया, यानी कि उप विजेता कौन रहा? तो मलेशिया रहा। वो जो हमने वुमेन्स वाला देखा था उसमें बता सकते हो उप विजेता कौन था? नीदरलैंड ने किसको हराया था फाइनल में? तो हमें हराया था, भारत को ही हराया था। ये थोड़ा सा अंतर आपको याद रखना है। और दोनों कहाँ पे हुए? ओमान की कैपिटल मस्कट में हुए। चलो तो अगले प्रश्न में क्या पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में 2024 पेरिस ओलंपिक के लिए किसे मशाल वाहक के रूप में चुना गया? तो आंसर होगा अभिनव बिंद्रा को। अभिनव बिंद्रा आप जानते हो ओलंपिक में गोल्ड मेडल जीतने वाले पहले भारतीय हैं ये अभिनव बिंद्रा।
और आईसीसी एथलीट आयोग के सदस्य भी है और अभी उन्हें पेरिस ओलंपिक की मशाल ले जाने के लिए चुने गए 11,000 मशाल धारकों में से एक के रूप में चुना गया है। तो ओलंपिक मशाल रिले ये एथलीटों और अधिकारियों को खेलों तक ले जाने की प्राचीन परंपरा है। इसका उद्देश्य है पूरे देश को खेलों की भावना से जोड़ना। तो वन लाइनर में आपको एग्जाम के लिए यही याद रखना है कि अभिनव बिंद्रा का नाम पेरिस ओलंपिक 2024 के लिए एक भारतीय मशाल वाहक बने हैं और इनका संबंध किस खेल से है तो शूटिंग से। और मैंने आपको बता दिया 2024 में जो ये समर ओलंपिक हैं पेरिस में हो रहे हैं, 33 नंबर के हैं। और आपको याद रखना है इसमें चार नए खेल शामिल हुए थे। कौन कौन से हैं? ब्रेक डांस है, स्केट बोर्डिंग, स्पोर्ट क्लाइंबिंग और सर्फिंग है। अब इसी तरह का एक प्रश्न मैं आपसे पूछ रहा हूँ, जो अगले वाले समर ओलंपिक्स होंगे लॉस एंजल्स में 2028 में होंगे, उसमें पांच खेलों को शामिल किया गया है। आप बताने की कोशिश करो, कमेंट बॉक्स में लिखने की कोशिश करो कि आपको कौन कौन से याद है और कितने खेल आपको याद है, जिसमें से दो खेल तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। बाकी देखो इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी की बात करते हैं, स्थापना होती है तेईस जून 1894 में, इसलिए तेईस जून को हम इंटरनेशनल ओलंपिक डे के रूप में मनाते हैं। हेडक्वार्टर लुज़ेन स्विट्जरलैंड में है और अध्यक्ष है थॉमस बाक। अगला प्रश्न देखते हैं। तो इस प्रश्न में क्या पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में अफ्रीकी देश आ, कौन सा देश है, कोमोरोस, इसके नए राष्ट्रपति कौन बने? तो अजाली असोमानी। अफ्रीकी देश है ये कोमोरोस, मैं भी मैप में भी दिखाऊंगा आपको। और इसके भी नए राष्ट्रपति बन गए हैं अजाली असोमानी। ये यहाँ के चौथी बार प्रेसिडेंट बने, पहले 2002 में बने थे, फिर 2016, फिर 2019 और अब वापस से 2024 में बन गए। अच्छा, क्या इनका नाम आपको सुना सुना लग रहा है क्या, या इनका नाम मैंने आपको पहले कभी बताया हो? तो याद करो, पिछले साल मैंने आपको इनका नाम बताया था जब जी ट्वेंटी की अध्यक्षता हमने की थी ना भारत ने, उस समय आपको याद होगा अफ्रीकी संघ को जी ट्वेंटी में शामिल किया गया था और उस अफ्रीकी संघ के अध्यक्ष कौन है? यही है अजाली असोमानी। तब आपने इनका नाम सुना था। अब आप मैप में देखिए, ये रहा कोमोरोस, कैपिटल इसकी मोरोनी होती है, करेंसी है कोमोरियन फ्रैंक, और हमने कहा राष्ट्रपति तो यही है अजाली असोमानी। फिर आपसे पूछ रहे, अभी हाल ही में राष्ट्रपति जी के द्वारा सतनाम संधू को राज्यसभा के लिए नामित किया गया, तो आपको बताना है संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राज्यसभा सदस्य नामित किए जाते हैं? तो आंसर होगा आर्टिकल 80। क्या सिंपल सा याद रखो, राज्यसभा से संबंधित जो भी बातें हैं वो आपको आर्टिकल 80 में मिलेंगी। तो अभी हमारी राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी के ये चेयरमैन है सतनाम संधू, इनको राज्यसभा सांसद के लिए नॉमिनेट किया है, मनोनीत किया है। और संविधान के अनुच्छेद 80 के अनुसार भारत के राष्ट्रपति 12 लोगों को राज्य सदस्य के रूप में मनोनीत कर सकते हैं। और ये जो 12 लोग होते हैं ये सभी अलग-अलग क्षेत्रों से होते हैं, जैसे कि कोई साहित्य से, विज्ञान से, कला, समाज सेवा आदि से। राज्यसभा की बात करते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखते हैं। आपको पता है ये पार्लियामेंट का ऊपरी सदन होता है और इसका वर्णन हमने कहा संविधान के अनुच्छेद 80 में है। ऐसे याद करो इसको, मैंने आपको पहले भी बताया है। सरला, स र ला, स से संसद, र से राज्यसभा और ल से लोकसभा हो गया। ये 79, 80, 81, मतलब इसके बारे में आर्टिकल 79 में, इसके बारे में 80 में, इसके बारे में 81 में है।
इसमें कुल सदस्य हो सकते हैं 250, वर्तमान में 245 हैं, निर्वाचित जिसमें 233 है और नामित 12। राज्यसभा एक स्थायी सदन है क्योंकि इसे विघटित नहीं किया जा सकता, इसे भंग नहीं किया जा सकता। पर राज्यसभा के एक तिहाई सदस्य हर दूसरे साल में रिटायर्ड हो जाते हैं, जिनका कार्यकाल मैक्सिमम होता है छः साल का। और वर्तमान में हमारे राज्यसभा के सभापति कौन है? कौन होते हैं? जो वाइस प्रेसिडेंट होते हैं। और वाइस प्रेसिडेंट आप जानते ही हो कौन है? जगदीप धनखड़ है। और उपसभापति कौन है? हरिवंश नारायण सिंह है। अच्छा, एक और प्रश्न पूछा जाता है कई बार एग्जाम में कि राज्यसभा मेंबर बनने के लिए मिनिमम आयु कितनी है? तो 30 वर्ष है। वहीं अगर निचले सदन में लोकसभा में बात करेंगे तो ये आयु 25 वर्ष हो जाती है, ये भी ध्यान में रखेंगे। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं अभी हाल ही में एशियाई क्रिकेट काउंसिल के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो आंसर होगा जय शाह। वैसे आप जानते होंगे अभी तक यही इसके अध्यक्ष थे और एक बार फिर से ये इसके अध्यक्ष बन गए हैं, यानी कि लगातार तीसरी बार अध्यक्ष बने हैं जय शाह। ये हमारे जो गृह मंत्री हैं और सहकारिता मंत्रालय जो संभालते हैं अमित शाह उनके बेटे हैं, शक्ल भी मिल रही है देख लो। और जय शाह से आपको याद आएगा अभी इनको एक अवार्ड भी मिला था। वैसे ये बीसीसीआई के सचिव भी हैं और अभी बीसीसीआई ने ही इनको sports business leader of the year award 2023 भी दिया था। वैसे बीसीसीआई के अध्यक्ष कौन है? रोजर बिन्नी है। अच्छा, आप ऑप्शन पे ध्यान दो जरा, कितने मस्त ऑप्शन लिखे हैं मैंने आपको कंफ्यूज करने के लिए, अब आपको पढ़ने मजा आएगा। पहले एशियन क्रिकेट काउंसिल की बात करते हैं। इसकी स्थापना होती है 1993 में, हेडक्वार्टर कोलंबो श्रीलंका में है। सारे ऐसे लग रहे हैं जैसे कि ये सारे भाई हैं, लेकिन भाई नहीं है। जैसे कि पहला नाम देखो अनीश शाह, ये अभी फिक्की के नए अध्यक्ष बने। समीर शाह, ये बीबीसी ब्रिटिश ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन के नए नए अध्यक्ष बने। और मिनेश शाह, ये इंटरनेशनल डेयरी फेडरेशन के बोर्ड में चुने गए थे। वैसे ये राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड के अध्यक्ष हैं। और मैं आपको बता दूं ये सारे अपॉइंटमेंट अभी दो चार महीने के अंदर अंदर ही हमने पढ़े हैं Current Affairs में, तो ये याद होने चाहिए आपको। वैसे अगर मैं आपसे पूछूं कि भारतीय फुटबॉल संघ के अध्यक्ष कौन है, तो आंसर करना है कल्याण चौबे। और पूछें कि भारतीय ओलंपिक संघ के अध्यक्ष पीटी उषा हैं। हॉकी इंडिया के अध्यक्ष कौन है? दिलीप टिर्की हैं। और अभी मेंस हॉकी जो हमारी फुटबॉल टीम है उसके कोच कौन है, ये प्रश्न एग्जाम में आया था, कई बार मैंने आपको करवाया है, हमारी रिवीजन वाली क्लास में भी मैंने आपको कई बार बताया है। अब मैं आपसे पूछ रहा हूँ, ये आपका होमवर्क प्रश्न हो गया, चलो। और किस देश से बिलोंग करते हैं ये भी बताना। बाकी आप जानते ही हो आईसीसी के अध्यक्ष ग्रेग बार्कले हैं, वो न्यूजीलैंड से हैं, और फीफा के अध्यक्ष ज्ञानी इन्फेनिटो हैं। तो अच्छा प्रश्न है ये, मतलब जो एक्स्ट्रा जानकारी दी है वो अच्छी है, ध्यान रखना। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर बताइए अभी हाल ही में झारखंड के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? तो आंसर होगा चंपई सोरेन। अभी तक झारखंड के मुख्यमंत्री कौन थे? हेमंत सोरेन हमने पढ़ा है, लेकिन अभी उन्होंने मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दे दिया और उन्हें ईडी यानी कि प्रवर्तन निदेशालय एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट ने गिरफ्तार कर लिया। क्यों कर लिया गिरफ्तार भैया?
तो जमीन घोटाले के मामले में उन पे रांची में सेना की जमीन को फर्जी तरीके से खरीदने बेचने का आरोप लगाए उन पे, और इसीलिए ये सब हुआ। अच्छा, ये जो मैंने बोला अभी एक टर्म आपको, प्रवर्तन निदेशालय, एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट, अभी ये टर्म न्यूज में था, दो चार महीने पुरानी बात है, ज्यादा पुरानी नहीं है। इसके अभी नए निदेशक, नए डायरेक्टर बने थे। आप में से कोई स्टूडेंट बता सकते हैं उनका नाम क्या है? तो आंसर होगा राहुल नवीन। तो इस तरह से अगर न्यूज़ में कोई ऐसा टर्म आ जाता है, ऐसी न्यूज़ आ जाती है जिससे हम पुरानी चीज़ों को लिंक कर सकते हैं, तो करा करो। मैं पढ़ाता हूँ तब तो मैं तो करता ही हूँ, आप पढ़ते हो तो आप भी इस टेक्निक को यूज़ किया करो, इससे आपको बहुत बेनिफिट होगा। तो अब हेमंत सोरेन जी के इस्तीफे के बाद झारखंड मुक्ति मोर्चा के ही एक प्रमुख व्यक्ति हैं चंपई सोरेन, वो अब यहाँ के नए मुख्यमंत्री बन गए हैं। ये जो चंपई सोरेन है ये झारखंड मुक्ति मोर्चा के उपाध्यक्ष भी हैं। देखो झारखंड में भी महागठबंधन की सरकार है, महागठबंधन यानी कि दो तीन पार्टियां मिलकर के बहुमत में आई हैं। कौन कौन सी है? एक तो ये झारखंड मुक्ति मोर्चा, एक कांग्रेस और आरजेडी। और ये जो चंपई सोरेन है ये सरायकेला सीट से विधायक हैं, उन्हें झारखंड टाइगर के नाम से भी जाना जाता है। चलो फिर बताओ, अभी हाल ही में सोलहवें वित्त आयोग में कितने पूर्णकालिक सदस्यों को नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा चार को। अच्छा, आपको याद होगा अभी हमने पढ़ा भी था, हमारे सोलहवें वित्त आयोग के नए अध्यक्ष बनाए गए थे कौन? अरविंद पनगड़िया साहब, जो कि पहले नीति आयोग के उपाध्यक्ष रहे थे। और सेक्रेटरी यानी कि सचिव कौन बनाए गए थे? ऋतिक रंजन पांडे बनाए गए थे। ये दो अपॉइंटमेंट तो हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, लेकिन अभी भारत सरकार ने सोलहवें वित्त आयोग में चार सदस्यों को नियुक्त कर दिया है जिनका कार्यकाल पांच साल का होगा। वो चार सदस्यों के नाम मैं आपको बता रहा हूं, अजय नारायण झा है, एनी जॉर्ज मैथ्यू है, एक महिला भी है सौम्य कांति घोष, और एक है निरंजन राजाध्यक्ष। अच्छा, वित्त आयोग क्या काम करता है? ये रिकमेंडेशन देता है कि राज्यों और केंद्रों के बीच में टैक्स का जो बंटवारा होगा वो कैसे होगा, कितना होगा और कैसे होगा। तो वित्त आयोग ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, संवैधानिक निकाय है, जिसका वर्णन आर्टिकल 280 में है। और ये तो हम बात कर रहे हैं कर रहे हैं सोलहवें वित्त आयोग की। अगर आप पूछोगे पहला वित्त आयोग ये कब स्थापित किया गया था? 1951 में। और पहले वित्त आयोग के अध्यक्ष बने थे कौन? केसी नियोगी। अभी जो पंद्रहवां चल रहा है, पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? एन के सिंह है। अब आपसे एक प्रश्न मैं पूछ रहा हूं, एन के सिंह की ऑटोबायोग्राफी आई थी, उसका नाम आपको बता। चलो फिर बताओ, अभी हाल ही में सुल्तान इब्राहिम इस्कंदर ने किस देश के सत्रहवें राजा के रूप में शपथ ली है? तो आंसर होगा मलेशिया। और ये प्रश्न हम ऑलरेडी पहले पढ़ चुके हैं जब इसकी घोषणा हुई थी, लेकिन अभी इन्होंने मतलब राजा जी ने शपथ ले ली है, तो एक बार फिर ये प्रश्न आपको बता रहा हूँ। तो नाम है सुल्तान इब्राहिम इस्कंदर, इश्क समंदर दिल के अंदर, एक गाना याद आ गया। तो ये मलेशिया के याद रखना कौन से नंबर के, सत्रहवें नंबर के राजा बने। इनका कार्यकाल पांच साल का होगा। अब आप सोचोगे राजा बने फिर भी कार्यकाल पांच साल का होगा, भाई जब तक मरता है इंसान तब तक राजा रहता है ना, जैसे ब्रिटेन में होता है, या फिर अपना पद स्वयं से त्याग दें। लेकिन एक्चुअली में ये पाँच पाँच साल का कार्यकाल इनका रखते हैं क्योंकि यहाँ पे नौ शाही परिवार होते हैं और बारी बारी से सबका नंबर आना होता है, तो इसीलिए ऐसा होता है। तो सिंपल सा याद रखना है, ज्यादा इनके पारिवारिक मैटर में नहीं पढ़ना है कि यहाँ पे नए राजा बने सत्रहवें नंबर के कौन? सुल्तान इब्राहिम इस्कंदर, इश्क समंदर दिल के अंदर। अच्छा, कुछ और राजा भी न्यूज में रहे थे, जैसे कि भूटान के राजा कौन है? जिग्मे खेसर नामग्याल वांगचुक है। जापान के नारुहितो हैं। सऊदी अरब के कौन है प्रिंस? शासक मोहम्मद बिन सलमान अल सऊदी है। और कुवैत के शासक तो अभी नए बने थे क्योंकि पुराने वाले का निधन हो गया, इनका नाम है शेख मेशाल अल अल अहमद। बात यहाँ पे मलेशिया की है तो ये रहा मैप में मलेशिया, कैपिटल कुआलालंपुर है। कुआलालंपुर से कुछ दिमाग में क्लिक कर रहा है क्या आपके, कुछ याद आ रहा हो? हमने पढ़ा था यहाँ पे एक हेडक्वार्टर मिलेगा आपको, किसका? बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन का। यहाँ की करेंसी है मलेशियाई रिंगित। और मलेशिया के साथ हम एक एक्सरसाइज भी करते हैं, हरिमऊ शक्ति एक्सरसाइज, एक उदार शक्ति नाम की एक्सरसाइज भी हम मलेशिया के साथ ही करते हैं, ये भी ध्यान में रखना। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर अगला प्रश्न है, अभी हाल ही में झारखंड हाईकोर्ट के नए चीफ जस्टिस कौन बने हैं? तो आंसर होगा प्रदीप कुमार श्रीवास्तव। तो झारखंड हाईकोर्ट के नए चीफ जस्टिस बने हैं प्रदीप कुमार श्रीवास्तव। और किनका स्थान लिया? श्री चंद्रशेखर का उन्होंने स्थान लिया है। और हाईकोर्ट के बारे में संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो 214 से लेके 231 तक। वहीं नियुक्ति के बारे में किस अनुच्छेद में है? तो 217 में, आर्टिकल 217। वैसे वर्तमान में टोटल हाईकोर्ट आपको पता है 25 है, सबसे नवीनतम 25वां अमरावती हाईकोर्ट है आंध्र प्रदेश में। बाकी आपके लिए जो ये ऑप्शन में नाम लिखे हैं ये भी इंपॉर्टेंट है, जैसे कि इंद्रमणि पांडे बिम्स्टेक के महासचिव बने थे ये सेक्रेटरी जनरल, और इस पद पर आने वाले पहले भारतीय हैं, तो नाम इंपॉर्टेंट है। अच्छा, इंद्र से कुछ और इंद्र याद आ रहा है क्या आपको? एक तो वो इंद्र भगवान है जो वर्षा करते हैं, उनकी बात नहीं कर रहा हूं मैं, एक दूसरे इंद्र भी हैं जो अभी त्रिपुरा के गवर्नर बने थे। चलो ये आपके लिए आज का होमवर्क प्रश्न हो जाता है। फिर त्रिपुरा के गवर्नर कौन बने, आ, कमेंट बॉक्स में लिख के बताओ, किन किन को याद है देखें। बाकी अनिल कुमार लाहोटी तो अभी हमने लेटेस्ट पढ़ा था, telecom regulatory authority of India TRAI के अध्यक्ष बने, और शशि सिंह ये अखिल भारतीय रबर संघ के अध्यक्ष बने थे, तो ध्यान रखना ये। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर अगला प्रश्न है, अभी हाल ही में भारतीय तटरक्षक दिवस ये कब मनाया गया? तो आंसर होगा एक फरवरी को। तो हर साल एक फरवरी को भारतीय तटरक्षक दिवस के रूप में मनाया जाता है। एक फरवरी को ही क्यों? क्योंकि एक फरवरी 1977 को भारतीय तटरक्षक बल अस्तित्व में आया था। इसका आदर्श वाक्य होता है वयम रक्षाम, वी प्रोटेक्ट, जिसका काम होता है भारतीय समुद्री तट की रक्षा करना। और इसके डायरेक्टर जनरल कौन है? राकेश पाल है। फिर आपसे पूछ रहे हैं अभी विश्व आर्द्रभूमि दिवस 2024 की थीम क्या है? दिवस नहीं पूछ रहा हूं, वो तो आप सबको पता है 2 फरवरी है। थीम पूछ रहे हैं, थीम इंपॉर्टेंट है। तो इसकी थीम है वेटलैंड्स एंड ह्यूमन वेलबींग। हिंदी में बोलोगे तो आर्द्र भूमि और मानव कल्याण। तो आपको पता है ईरान में एक रामसर नाम का स्थान है जहां पे 2 फरवरी 1971 1971 को रामसर कन्वेंशन हुआ था आर्द्र भूमियों के संरक्षण के लिए। इसीलिए हम हर साल 2 फरवरी को ये आर्द्र भूमि दिवस के रूप में मना रहे हैं, यानी कि वर्ल्ड वेटलैंड डे के रूप में। मनाने का उद्देश्य तो ग्लोबल वार्मिंग का सामना करने में आर्द्र भूमि जैसे दलदल या मैंग्रोव के महत्व के बारे में जागरूकता फैलाना। थीम मैंने आपको बता दी, आर्द्र भूमि और मानव कल्याण यानी कि वेटलैंड्स एंड ह्यूमन वेलबींग। अब आप जानना चाहोगे ये दिवस तो हम मना रहे हैं, लेकिन पहली बार कब मनाया गया था? तो 1997 में। और मैं आपको ये भी कई बार बता चुका हूँ कि नमी या दलदली भूमि वाले जो क्षेत्र होते हैं उनको आर्द्र भूमि या वेटलैंड कहा जाता है। और ये भी आप ध्यान रखना कि 1 फरवरी उन्नीस सौ बयासी 1982 में हम इसका पार्ट बने थे। मतलब भारत जो है ये रामसर में कब शामिल हुआ था? तो 1 फरवरी 1982 को, मतलब इसने उस कन्वेंशन पे हस्ताक्षर किए थे, इसका ये मतलब हो गया। अभी आपने लेटेस्ट एक Current Affairs पढ़ा होगा कि अब भारत में टोटल कितने रामसर स्थल हो चुके हैं, तो 80 हो चुके हैं। अभी 2024 में 5 नए इसमें शामिल हुए हैं, जिसमें कर्नाटक से 3 है तो तमिलनाडु से 2 हैं। तो भारत में सबसे ज्यादा रामसर स्थल किस राज्य में है ये प्रश्न आएगा, तो तमिलनाडु में है। और कितने हैं तो 16 हैं। उसके बाद उत्तर प्रदेश का नंबर आता है, वहां पे 10 है। तो ये डेटा भी याद रखना। फिर बताइए, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय मानव बंधुत्व दिवस 2024 ये कब मनाया गया? तो आंसर होगा 4 फरवरी को। तो अंतर्राष्ट्रीय मानव बंधुत्व दिवस यानी कि international day of human fraternity यह हर साल 4 फरवरी को मनाया जाता है। मनाने का उद्देश्य दुनिया भर में अंतरधार्मिक सद्भाव और सांस्कृतिक समझ को बढ़ावा देना। चलो फिर बताओ, हाल ही में भारतीय नौसेना ने किस वर्ष को नौसेना नागरिकों का वर्ष घोषित किया? तो आंसर होगा 2024 को। तो अभी भारतीय नौसेना ने समग्र नागरिक मानव संसाधन प्रबंधन को प्राथमिकता देते हुए 2024 को नौसेना नागरिकों का वर्ष घोषित किया है। इसका उद्देश्य है प्रशासनिक दक्षता को बढ़ावा देना और कर्मचारी कल्याण को बढ़ाना। आप जानते हो नौसेना दिवस हम 4 दिसंबर को मनाते हैं और हमारे नेवल चीफ हैं आर हरि कुमार। अच्छा, अब आपको याद आएगा कि इसी तरह का एक और प्रश्न अभी हमने पढ़ा था, जिसमें हमारी भारतीय सेना ने 2024 को टेक्नोलॉजी एब्जॉर्प्शन यानी कि प्रौद्योगिकी अवशोषण के वर्ष के रूप में चुना था, तो वो भी आपको याद रखना है। कुछ और इसी तरह के मैं आपको याद दिलाऊं तो 2024 की बात करते हैं पहले। यूनाइटेड नेशन ने 2024 को अंतर्राष्ट्रीय कैमेलिड्स वर्ष घोषित किया था। 2023 आप जानते हो हमने ईयर ऑफ मिलेट्स यानी कि बाजरे के अंतर्राष्ट्रीय वर्ष यानी कि मोटे अनाज के वर्ष के रूप में मनाया। और 2024 में और क्या पढ़ा आपने? अभी समर ओलंपिक्स होने वाले हैं पेरिस में, कौन से नंबर के हैं? 33 नंबर के। भारत होस्ट करेगा क्वाड समिट को 2024 में ही। 2024 में ब्रिक्स की अध्यक्षता रशिया के पास आ गई। जी ट्वेंटी को होस्ट कर रहा है ब्राजील। और 2024 में कोप 29 इसका आयोजन होगा अजरबैजान की कैपिटल बाकू में। और 2024 से और क्या याद आ रहा है? एक और प्रश्न याद आएगा कि जो भारत है ये पहली बार यूनेस्को की विश्व धरोहर समिति की मेजबानी करेगा 2024 में, ये भी तो इंपॉर्टेंट है।
फिर आपसे पूछ रहे हाल ही में इंसानों में पहली बार ब्रेन चिप किसके द्वारा प्रत्यारोपण इम्प्लांट की गई है? तो आंसर होगा न्यूरालिंक। तो न्यूरालिंक ये भी एलन मस्क की ही कंपनी है। वैसे तो आप जानते हो स्पेस एक्स के मालिक भी वही हैं, टेस्ला के भी वही हैं और ट्विटर के मालिक भी वही हैं। और ये भी इनकी कंपनी है न्यूरालिंक, जिसने अभी इंसान के दिमाग में सर्जरी के जरिए चिप इम्प्लांट की है। और वैसे तो अभी ये ट्रायल फेज में सक्सेसफुल नहीं हुई है, मतलब आप कह सकते हो पायलट मोड पर ये काम कर रही है। तो ये डिवाइस एक छोटे सिक्के के आकार का है जो ह्यूमन ब्रेन और कंप्यूटर के बीच सीधे कम्युनिकेशन चैनल बनाएगी। मतलब कंप्यूटर के माध्यम से इसे आप सिग्नल भेजोगे चिप को, फिर वो चिप आपके ब्रेन को कंट्रोल करेगी। और कंपनी ने इस चिप का नाम टेलीपैथी रखा है और कंपनी के द्वारा इसके माध्यम से बहुत सारी बीमारियों को ख़त्म करने की बात भी कही जा रही है। कंपनी ने कहा कि पार्किंसंस डिजीज़ ये एक न्यूरोलॉजी यानी कि तंत्रिका संबंधित बीमारी है, ये इसे ठीक कर सकते हैं। इसके अलावा उन्होंने कहा कि जो लोग देख नहीं सकते, दृष्टिहीन लोग हैं, वो भी शायद देख पाएंगे। जो पैरालिसिस होते हैं यानी कि जिन्हें लकवा मार जाता है वो भी चल फिर सकेंगे। ये सब इनके द्वारा दावे किए जा रहे हैं। अभी तो ट्रायल चल रहा है, देखो आगे जो भी अपडेट आती है मैं आपको बताता रहूंगा। जुड़े रहिएगा Current Affairs के साथ CRACK EXAM चैनल पे। बाकी इस कंपनी की बात करें तो एलन मस्क ने इसको 2016 में शुरू किया था, न्यूरालिंक इसका नाम है। और मस्तिष्क की बात है तो एक साइंस का बेहतरीन प्रश्न है जो बड़ा कॉमन सा प्रश्न है, आपके एग्जाम में आता रहता है कि मानव मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग कौन सा है? तो आंसर होगा सेरिब्रम। और ये जो सेरिब्रम है ये मेमोरी के लिए ही जिम्मेदार होता है। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर बताओ, पूर्वोत्तर भारत का पहला प्राकृतिक चिकित्सालय ये किस स्थान पर खोला जाएगा? तो आंसर होगा असम में। तो असम के डिब्रूगढ़ में ये पूर्वोत्तर भारत का पहला प्राकृतिक चिकित्सालय खोला जाएगा और इसकी आधारशिला भी रख दी गई है, फाउंडेशन स्टोन रख दिया हमारे जो आयुष मंत्री हैं सर्बानंदा सोनोवाल ने। इसका नाम होगा केंद्रीय योग एवं प्राकृतिक चिकित्सा अनुसंधान संस्थान। 15 एकड़ की भूमि पर यह बनेगा और लागत लगभग 100 करोड़ रुपए रहेगी। तो इस प्राकृतिक चिकित्सालय में प्राकृतिक रूप से रोगों का इलाज किया जाएगा। अच्छा, असम के बारे में तो अभी कुछ दिन पहले ही मैंने आपको डिटेल में बताया था। आज मैं कुछ इंटरेस्टिंग प्रश्न आपके लिए लेकर के आया हूं। आप लोग देखना इसमें से कितने प्रश्न आपको आते हैं। जैसे कि पहला प्रश्न सुनो, भारत के पहले वन चिकित्सा केंद्र का उद्घाटन कहां पे किया गया था? और सभी ये प्रश्न मैं चिकित्सा से ही संबंधित लेकर के आया हूं। देखो क्या खास बात है, और सारे ही क्वेश्चन पहली बार हुए हैं किसी न किसी जगह पे, फर्स्ट टाइम वाले क्वेश्चन है ये। तो बताओ फिर, इसे बोलेंगे वन चिकित्सा केंद्र को फॉरेस्ट हीलिंग सेंटर। ये भारत का पहला कहां पे उद्घाटन हुआ था? उत्तराखंड के रानीखेत में। अब देखो एग्जामिनर यहाँ पे आपको कंफ्यूज कर सकता है। एक तो ये प्रश्न हो गया, अगर इसी से मिलता जुलता ये प्रश्न बन जाता है कि देश का पहला वानिकी विश्वविद्यालय यानी कि फॉरेस्ट रिसर्च सेंटर कहाँ पे खुलेगा, तो फिर इसका उत्तर हो जाएगा आपका तेलंगाना। थोड़ा सा ये ध्यान में रखना है, ये वन चिकित्सा केंद्र है और ये वानिकी विश्वविद्यालय है, मतलब ये फॉरेस्ट हीलिंग सेंटर है और ये फॉरेस्ट रिसर्च सेंटर है। एक शब्द चेंज हुआ, उत्तर चेंज हो गया।
अगला प्रश्न देखो, अभी भारत ने दुनिया के पहले पोर्टेबल अस्पताल का अनावरण किया था, उसका नाम क्या रखा है? आरोग्य मैत्री क्यूब। पोर्टेबल मतलब इसको एक जगह से दूसरे जगह पर ले ले जा सकते हो आप। पढ़ा था हमने इसके बारे में। एक प्रश्न है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने भारत में कहां पर एक वैश्विक पारंपरिक चिकित्सा केंद्र स्थापित किया था? तो ये किया था जामनगर गुजरात में, याद होगा आपको। और अगला प्रश्न है, कौन सा एम्स परिसर के अंदर फायर स्टेशन रखने वाला पहला भारतीय अस्पताल बना था? तो एम्स दिल्ली। और एम्स की फुल फॉर्म क्या होती है? All India Institute of Medical Science. एक प्रश्न यह है कि सरकारी अस्पतालों में फ्री में आईवीएफ, इन विट्रो फर्टिलाइजेशन इसकी फुल फॉर्म होती है, तो फ्री में आईवीएफ सुविधा देने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? तो आंसर होगा गोवा है। तो ये सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहे आपके। आप बताओ इसमें से कितने क्वेश्चन आपको आते थे। हम अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं कि उत्तर भारत का पहला मानव डीएनए बैंक ये किस संस्थान में बनाया जा रहा है? तो आंसर होगा बीएचयू, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी। तो याद रखना बीएचयू ये उत्तर भारत का पहला मानव डीएनए बैंक बना रहा है। तो वहां पे जो जंतु विज्ञान विभाग है, जूलॉजिकल डिपार्टमेंट है, उसमें जो ज्ञानेश्वर लैब है वहां पे ये ऑटोमेटेड डीएनए एक्सट्रैक्टर मशीन लगाई गई है। ये मशीन पूरी तरह से स्वदेशी है, मतलब पूरी तरह से भारत में बनी है। तो इस मशीन के जरिए आपके ब्लड से, आपके सलाइवा यानी कि लार से, यहाँ तक कि आपके बाल से, मतलब किसी भी जैविक पदार्थ से डीएनए ये निकाल सकती है मशीन। अब आप पूछोगे कि ये जो डीएनए बैंक बनाया जा रहा है इसका महत्व क्या है, फायदे क्या है? तो इसके जरिए भविष्य में किसी भी महामारी का लोगों पर क्या प्रभाव पड़ेगा, क्या असर पड़ेगा, उसे हम समझ पाएंगे और उससे कैसे निपटा जाए इसके लिए तैयार रहेंगे। इसके अलावा आप किसी भी व्यक्ति का जो मेडिकल हिस्ट्री क्या रहा है वो आप जान पाओगे कि इसको कौन-कौन सी बीमारियां रही है, क्या ट्रीटमेंट चले हैं, क्या गोलियां दवाइयां दी गई है, ये सब। और आपको पता है कि आगे वाली जनरेशन में, पेरेंट्स से आगे वाली जनरेशन में डीएनए ट्रांसफर होता है, डीएनए में आपकी पूरी जानकारी होती है, या फिर हम जो कहते हैं अनुवांशिक रोग, वो भी पेरेंट्स से बच्चों में जाता है। तो डीएनए से आगे आने वाली जनरेशन में क्या बीमारियां हो सकती है ये आपको पहले से पता चल जाएगा और उन्हें आप रोक सकोगे, यानी कि अनुवांशिक रोगों को कम किया जा सकेगा। ये सब इसके मोटे-मोटे फायदे होंगे। अच्छा, इसी प्रकार कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपको करा रहा हूं, बिल्कुल ध्यान से सुनना कि हैदराबाद में जो लेकॉन्स प्रयोगशाला है, लेबोरेटरी है, वो देश में एकमात्र ऐसी जगह है जहां लुप्त प्राय प्रजातियों के संरक्षण के लिए इस प्रकार की सुविधा उपलब्ध है। और अगर पूछे कि उत्तर भारत में वन्य जीवों के लिए पहला डीएनए बैंक ये कहाँ पे बनाया जा रहा है, तो बरेली में। बरेली में जो भारतीय पशु चिकित्सा अनुसंधान संस्थान है वहां पे। अब देखो यहाँ से एक स्टैटिक प्रश्न आपका तैयार हो गया कि भारतीय पशु चिकित्सा अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है, तो आंसर होगा बरेली में। अच्छा देखो ये प्रश्न भी इंपॉर्टेंट बनेगा कि किस कि किस राज्य ने अज्ञात शवों के लिए डीएनए डेटाबेस बना करके इतिहास रचा है। ये तो अभी कुछ समय पहले का एक Current Affairs का प्रश्न है, इसका उत्तर हो गया हिमाचल प्रदेश। और अगर पूछे कि भारत की पहली वन्यजीव डीएनए परीक्षण विश्लेषण प्रयोगशाला का उद्घाटन कहाँ पे किया गया था, तो ये भी याद रखना नागपुर महाराष्ट्र में। अच्छा, बार बार डीएनए डीएनए कर रहे हैं, डीएनए मतलब डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक एसिड इसकी फुल फॉर्म होती है। कई बार पूछ लिया जाता है इसका जो हेलिक्स मॉडल होता है, ये इस तरह से आपने देखा होगा, ये इसे हेलिक्स मॉडल बोलते हैं। इसकी ये जो संरचना है इसको किसने दिया था? तो जेम्स वॉटसन और फ्रांसिस क्रिक ने दिया था 1953 में। ये दो पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला से बना होता है जिन्हें स्ट्रैंड कहा जाता है। और आरएनए की फुल फॉर्म बोलूं तो चलो ये आप लिखो, बड़ा सिंपल प्रश्न पूछ लिया, आरएनए की फुल फॉर्म बताओ। हम अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं कि भारत के पहले बीच साइड स्टार्टअप फेस्ट का आयोजन ये कहाँ पे किया जाएगा? तो आंसर होगा मंगलोर में। तो भारत का पहला बीच साइड स्टार्टअप फेस्टिवल का आयोजन होगा कर्नाटक के मैंगलोर में 16 से लेकर 18 फरवरी 2024 तक। इसे इमर्ज 2024 भी कहा जा रहा है। तो इस कार्यक्रम का उद्देश्य क्या है? उभरते स्टार्टअप्स को बढ़ावा देना और उनका पोषण करना। और स्टार्टअप से क्या याद आता है? एक तो डे याद आता होगा आपको, startup day, national startup day हम मनाते हैं 16 जनवरी को। और अगर आपसे पूछे ना कि अभी पहला एआई यूनिकॉर्न कौन सी कंपनी बनी या पहला एआई यूनिकॉर्न कौन सा बना, तो कृत्रिम बना था। ये भी याद रखना, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न हो जाएगा आपका। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर अगला प्रश्न क्या है? अभी हाल ही में यूपीआई सुविधा शुरू करने वाला पहला यूरोपीय देश कौन सा बन गया? तो आंसर होगा फ्रांस। यूपीआई मतलब यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस, जिससे आप एक मोबाइल से पैसा ट्रांसफर करते हो दूसरे मोबाइल में, वो इसी के जरिए करते हो। आप मोबाइल से मोबाइल में करते हो या मोबाइल से बैंक में करते हो तो इसी के माध्यम से होता है। और अब आप कह सकते हो कि भारत के यूपीआई सिस्टम को फ्रांस में भी लॉन्च कर दिया गया और ऐसा करने वाला ये पहला यूरोपीय देश बन गया है। मतलब अब आप यूपीआई के जरिए एफिल टावर की टिकट भी बुक कर पाओगे, क्योंकि वहां पे भी यूपीआई चालू हो गया ना भैया। और इसके लिए अभी भारत के एनपीसीआई और फ्रांस की लायरा कनेक्ट ने यूपीआई को लागू करने के लिए आपस में समझौता कर लिया। एनपीसीआई मतलब national payment corporation of India. Bharat में यूपीआई कब आया था? 2016 में। इसे एनपीसीआई ने बनाया है। अच्छा, अगर मैं आपसे पूछूं कि यूपीआई सिस्टम को अपनाने वाला पहला विदेशी देश कौन सा बना था, तो नेपाल बना था। फ्रांस पहला यूरोपीय देश है, और लेकिन पूरी दुनिया में बात करेंगे तो पहला देश नेपाल था। और ये भी प्रश्न याद रखना कि यूपीआई लाइट फीचर को लॉन्च करने वाला पहला बैंक कौन सा था, तो पेटीएम पेमेंट बैंक था। हालांकि इसका तो मोए मोए हो गया, प्रतिबंध लगा दिया आरबीआई ने, लेकिन प्रश्न तो हमें प्रश्न की तरह से याद करना होगा ना, एग्जाम में पूछा जाएगा तो, तो वो आप याद रखना कि यूपीआई लाइट फीचर को लॉन्च करने वाला पहला बैंक पेटीएम पेमेंट बैंक था। और पूछे कि यूपीआई पर क्रेडिट कार्ड को सपोर्ट करने वाला पहला भारत का एप्लीकेशन कौन सा था, तो मोबीक्विक था। फ्रांस की बात कर ले पहले, पेरिस इसकी कैपिटल है। अभी जो 2024 में जो 33 नंबर के समर ओलंपिक्स हैं वो यहीं पे हो रहे हैं, पेरिस फ्रांस में। करेंसी इसकी यूरो है और प्रेसिडेंट कौन है? इमैनुअल मैक्रोन। याद आया, अभी हमारे रिपब्लिक डे पर ये हमारे चीफ गेस्ट रहे थे। और एक और पॉइंट याद रखना है अपॉइंटमेंट का है कि यहाँ के अभी प्रधानमंत्री कौन बने हैं, तो गैब्रियल एटल बने, और ये यहाँ के पहले समलैंगिक यानी कि पहले गे प्रधानमंत्री हैं। तो ये कुछ बातें हैं वो आपको ध्यान रखनी है। अगला प्रश्न देखते हैं।
चलो फिर आपके लिए अगला प्रश्न है, अभी हाल ही में किस राज्य सरकार ने लघु बाण जाति द्रव्य कार्य यानी कि लाभा योजना को शुरू किया? तो आंसर होगा उड़ीसा ने। यहाँ पे लाभा का मतलब है लघु बाण जाति द्रव्य क्रय योजना। तो अभी उड़ीसा सरकार ने राज्य के जितने भी आदिवासी लोग हैं उनके विकास के लिए ये लाभ योजना को शुरू किया है, जिसका उद्देश्य है कि जो भी आदिवासी लोग वहाँ पे वनों में रहते हैं, जंगलों में रहते हैं और वन उपज को इकट्ठा करते हैं, तो अब सरकार उनका न्यूनतम समर्थन मूल्य, मिनिमम सपोर्ट प्राइस निर्धारित करेगी ताकि वो आदिवासी इस मूल्य पर अपने प्रोडक्ट्स को बेच पाए। चलो फिर बताओ, अभी हाल ही में किस राज्य ने उंगलई थेड़ी उंगल ओरिल नाम से एक योजना शुरू की? तो आंसर होगा तमिलनाडु ने। तो अब आपको याद रखना है तमिलनाडु सरकार ने ये उंगलई थेड़ी उंगल ओरिल नाम से एक योजना शुरू की है। इस योजना का मकसद क्या है? पहले तो इस योजना का हमारी भाषा में, हिंदी भाषा में मतलब समझो, आपके दरवाजे पर सेवाएं लाना। तो इस योजना के जरिए सार्वजनिक सेवा वितरण में सुधार लाया जाएगा और विभिन्न योजनाओं के कार्यान्वयन में तेजी लाई जाएगी। अच्छा, ये प्रश्न भी इंपॉर्टेंट है। क्या है प्रश्न? अभी हाल ही में जारी हिम तेंदुआ रिपोर्ट 2024 के अनुसार भारत में हिम तेंदुओं की संख्या कितनी है? हिम तेंदुए यानी कि स्नो लेपर्ड। तो आंसर होगा इसका 718। अब ये प्रश्न इंपॉर्टेंट क्यों बोला मैंने? क्योंकि देश में पहली बार स्नो लेपर्ड सर्वे हुआ है और ये सर्वे किसने किया? Wild life institute of India ने। 2019 से लेकर 2023 तक के इसमें आंकड़े हैं, डेटा के बलबूते ये रिपोर्ट जारी की गई है। इस रिपोर्ट को जारी किया हमारे जो पर्यावरण मंत्री हैं भूपेंद्र यादव ने। और इस रिपोर्ट में बताया गया कि भारत में हिम तेंदुओं की संख्या, स्नो लेपर्ड की जो टोटल संख्या है वो 718 है। और अगर अलग-अलग बात करें कि कहाँ पे सबसे ज़्यादा है तो सबसे ज़्यादा लद्दाख में है 477, फिर उत्तराखंड में है 124, हिमाचल प्रदेश में इक्यावन, अरुणाचल प्रदेश में 36, सिक्किम में 21 और जम्मू कश्मीर में 9 बताई गई है। अब हिम तेंदुए से एक प्रश्न आपको याद आ रहा होगा, जैसे मैंने हिम तेंदुआ नाम लिया नाम लिया कि अभी किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश यूनियन टेरिटरी ने अपना इसे स्टेट एनिमल बनाया था, तो आप सब आंसर कर दोगे किसने, लद्दाख ने बनाया था। लेकिन अगर मैं आपसे पूछूं अभी किस देश ने हिम तेंदुए को अपना राष्ट्रीय पशु यानी कि नेशनल एनिमल घोषित किया था, तो क्या आप आंसर कर सकते हो? तो आंसर क्या होगा? किर्गिस्तान होगा। ये बड़ा इंपॉर्टेंट रहेगा। वैसे एक और राज्य है भारत में जिसका स्टेट एनिमल हिम तेंदुआ ही है, कौन सा? हिमाचल प्रदेश। फिर आपसे पूछ रहे कि वर्ष 2023 में जापान को पछाड़ करके दुनिया की शीर्ष वाहन निर्यातक कौन बन गया है? तो आंसर होगा चाइना। तो चीन ने वाहनों के निर्यात के मामले में, एक्सपोर्ट करने के मामले में जापान को पीछे छोड़ दिया है और दुनिया में नंबर वन वाहन निर्यातक देश बन गया है। और ऐसा क्यों हुआ?
एक्चुअली में आपको पता है आने वाला समय इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का है, तो चाइना जो है ये इलेक्ट्रिक गाड़ियों में बड़े पैमाने पर निवेश कर रहा है और वहां से इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को खूब एक्सपोर्ट कर रहा है। तो इसीलिए अब ये जापान को पीछे छोड़ करके दुनिया का शीर्ष वाहन निर्यातक देश बन गया है, वाहनों को निर्यात करने वाला, एक्सपोर्ट करने वाला। अच्छा, लेकिन प्रश्न अगर आपसे ये पूछ ले कि world's top selling automaker company 2023 में कौन सी रही, यानी कि 2023 में सबसे ज्यादा गाड़ियां बेचने वाली कंपनी कौन सी बनी, तो वो टोयोटा कंपनी है। टोयोटा ये जापान की ही कंपनी है। अच्छा, टोयोटा से एक प्रश्न मैं आपसे पूछता हूं, एक प्रश्न मुझे याद आया, Current Affairs का प्रश्न है, ध्यान से सुनना, इससे मुझे ये भी पता चलेगा और आपको भी पता चलेगा कि मैं आपका जो रिवीजन वाला वीडियो तैयार करता हूं जिसमें 2023 के इंपॉर्टेंट Current Affairs का आपको रिवीजन करा रहा हूं, बहुत से स्टूडेंट वो वीडियो नहीं देखते हैं तो उनको पता लगेगा कि रिवीजन नहीं करने का नुकसान क्या होता है। तो मेरे एक प्रश्न का उत्तर देना और आपको पता चलेगा रिवीजन करना कितना जरूरी है। प्रश्न सुनो आप कि हमारे जो रोड मंत्री हैं नितिन गडकरी जी, उन्होंने हाइड्रोजन से चलने वाली कार को लॉन्च किया था। कह सकते हो भारत की पहली कार थी वो हाइड्रोजन से चलने वाली। उसका नाम मैं आपसे जानना चाहता हूं, उस कार का नाम क्या था। हिंट मैं आपको दे देता हूं, वो टोयोटा की ही कार थी। अब उसका नाम बताओ। बहुत बार मैंने आपको रिवाइज भी करवाया है और अगर आप में से कोई स्टूडेंट आप समझ में आता है उनको कि रिवीजन करना बहुत जरूरी होता है Current Affairs का, जो मैं आपके लिए 2023 का करवा रहा हूँ, दिसंबर करवा चुका हूँ कंप्लीट, नवंबर कंप्लीट करवा चुका हूँ, अभी अक्टूबर चल रहा है और दिसंबर नवंबर की प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी। इंपॉर्टेंट Current Affairs ही ले रहा हूँ मैं, उसमें पॉइंट टू पॉइंट ही आपको करवा रहा हूँ, कोई डिस्क्रिप्शन नहीं होता है। तो आप वीडियो सेक्शन में जाकर के चेक कर सकते हो, प्लेलिस्ट में जाकर के देखो, सब कुछ आपको मिल जाएगा। अभी हम अगला प्रश्न देखते हैं। तो इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं अभी हाल ही में किसे भारत रत्न सम्मान देने की घोषणा की गई है, तो इसका सही उत्तर होगा लाल कृष्ण आडवाणी को। तो इस साल का ये दूसरा भारत रत्न होगा, क्योंकि इससे पहले अभी हमने पढ़ा था बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री रहे कर्पूरी ठाकुर जी को भारत रत्न सम्मान देने की घोषणा की गई थी। और अब एक और व्यक्ति को चुन लिया गया है, वो है बीजेपी पार्टी के नेता लाल कृष्ण आडवाणी। वैसे जब ये घोषणा की गई थी उसी वक्त मैंने आपको एक वीडियो बना करके दे दिया था, लेकिन एक बार फिर मैं आपको बता देता हूं कि भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान जिसे आप कहते हो भारत रत्न, ये पाने वाले पचासवें व्यक्ति हैं ये लाल कृष्ण आडवाणी। इससे पहले कर्पूरी ठाकुर जी 49 नंबर के व्यक्ति बने थे भारत रत्न पाने वाले, यानी कि आप कह सकते हो अभी तक टोटल 50 लोगों को दिया जा चुका है, जिसमें 50वें बन गए लाल कृष्ण आडवाणी। कर्पूरी ठाकुर जी को मरणोपरांत मिला था, लाल कृष्ण आडवाणी जीवित है अभी। लाल कृष्ण आडवाणी जी की बात करें तो इनका जन्म 8 नवंबर 1927 में कराची में हुआ था, जब ये भारत का हिस्सा था। ये वैसे भारत के गृह मंत्री भी रह चुके हैं और अटल जी के टाइम पे ये भारत के सातवें उप प्रधानमंत्री भी रहे थे। और बात करें कि इन्हें भारत का दूसरा सर्वोच्च नागरिक सम्मान जिसे हम कहते हैं पद्म विभूषण, वो कब मिला था, तो 2015 में मिला था। और अब 96 साल की उम्र में भारत का सर्वोच्च सम्मान 2024 में इनको दिया गया पचासवें नंबर का। तो ये ये डेटा आपके काम का है, ये ये आपको याद रखना है। थोड़ा सा भारत रत्न की हम बात करते हैं। तो भारत रत्न ये देश का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। शुरुआत कब होती है? 1954 में। पहली बार ये तीन लोगों को दिया गया था 1954 में ही। सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी, जो कि भारत के पहले उपराष्ट्रपति या यूं कहूं कि हमारे दूसरे राष्ट्रपति थे। सी राजगोपालाचारी स्वतंत्र भारत के जो अंतिम गवर्नर जनरल थे, और हमारे साइंटिस्ट सी वी रमन को। अभी लास्ट टाइम आखिरी बार 2019 में दिया गया था, तब भी तीन लोगों को दिया गया था, प्रणब मुखर्जी, नानाजी देशमुख और भूपेन हजारिका। एक साल एक साल में मैक्सिमम तीन ही लोगों को दिया जाता है। फिर आपसे पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने औद्योगिक रूप से उत्पादित ट्रांस फैट को खत्म करने के लिए पहली बार कितने देशों को सम्मानित किया है? तो आंसर होगा पांच को। तो अभी जिन देशों ने अपने औद्योगिक रूप से उत्पादित ट्रांस फैट को समाप्त किया है उनको वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने सम्मानित किया है। वे टोटल पांच देश हैं। कौन कौन? डेनमार्क, लिथुआनिया, पोलैंड, सऊदी अरब और थाईलैंड। अच्छा, ट्रांस फैट की बात करें तो ये औद्योगिक रूप से यानी कि इंडस्ट्री में बनाया जाता है या प्राकृतिक रूप से भी ये पाया जाता है। ये एक हानिकारक कंपाउंड है जो खाद्य पदार्थों में, तेल वगैरह में होता है। मतलब जो ट्रांसफैट है वो हमारे लिए नुकसान करता है। या यूं कहूँ कि कैसे, तो ये हमारे हार्ट अटैक का या हार्ट से रिलेटेड कोई डिजीज के जोखिमों को बढ़ाता है। और डब्ल्यू एच ओ ने ये टारगेट भी रखा था 2018 में कि 2023 के अंत तक वैश्विक खाद्य आपूर्ति से ट्रांस फैट को खत्म करना है, और इसके लिए उन्होंने रिप्लेस नाम से एक पहल भी शुरू की थी। तो अभी इन पांच देशों के नाम आपको याद रखने हैं। अच्छा, पांच देश अभी मैंने आपको और याद करवाए थे। ब्रिक्स में पांच देश अभी जो नए शामिल हुए हैं उनको याद कराया हमने। कौन कौन से हैं? यूनाइटेड अरब अमीरात, सऊदी अरब, देखो सऊदी अरब यहाँ पर भी है, और वहां पे और एक मिस्र था, ईरान और इथोपिया हो गया। और कौन सा देश शामिल नहीं हुआ तो अर्जेंटीना नहीं हुआ, वो भी याद रखना। अच्छा, ये डेनमार्क तो अभी न्यूज में भी था, अभी एक इंडेक्स में ये टॉप पर आए, करप्शन परसेप्शन जो इंडेक्स आया था उसमें ये टॉप पर आए, और भारत उसमें 93 नंबर पे, याद रखना। बाकी देखो डब्ल्यू एच ओ की भी बात है तो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना होती है 7 अप्रैल 1948 में, इसीलिए 7 अप्रैल को वर्ल्ड हेल्थ डे मनाते हैं। हेडक्वार्टर जेनेवा स्विट्जरलैंड में है और डायरेक्टर जनरल है तेद्रोस अधानोम। अगला प्रश्न देखते हैं। चलो फिर बताओ, अभी हाल ही में एक समंदर मेरे अंदर, वाह क्या बुक है, एक समंदर मेरे अंदर नाम की बुक को किसने लिखा है? तो आंसर होगा संजीव जोशी ने। तो बुक का नाम हो गया एक समंदर मेरे अंदर। इसको लिखा है ब्रह्मोस एरोस्पेस के जो डेप्यूटी सीईओ हैं संजीव जोशी, उन्होंने लिखा और इसको लॉन्च किया हमारे राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल और चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ जो हमारे हैं जनरल अनिल चौहान, उन दोनों ने इस बुक को लॉन्च किया है। तो बुक इंपॉर्टेंट हो गई है, एक समंदर मेरे अंदर। तो ये जो बुक है ये पिचहत्तर कविताओं का संग्रह है, कलेक्शन है 75 कविताओं का, और इन कविताओं को भी संजीव जोशी ने ही लिखा है। फिर अगला प्रश्न है, अभी हाल ही में Kashmir travels in paradise on earth नाम की बुक को किसने लिखा है? तो आंसर होगा रोमेश भट्टाचार्य जी ने। बुक का नाम है Kashmir travels in paradise on earth और लेखक कौन है? रोमेश भट्टाचार्य जी। इस बुक में इन्होंने कश्मीर की सुंदरता का वर्णन किया है, कश्मीर के ऊपर है ये बुक। तो इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में कर्राईवेट्टी पक्षी अभ्यारण्य को रामसर साइट का दर्जा दिया गया, पूछ रहे हैं ये किस राज्य में है? तो इसका तो उत्तर होगा तमिलनाडु में। एक्चुअली में अभी 31 जनवरी 2024 को भारत के पांच आर्द्र भूमियों को यानी कि वेटलैंड्स को रामसर साइट में शामिल किया गया है, जिनमें से तीन कर्नाटक में है और दो तमिलनाडु में है। मैं आपको सारे बताता हूं कौन कौन से हैं। एक है अक समुद्र पक्षी संरक्षण रिजर्व, एक है अघनाशिनी एस्चुअरी, एक है मगदी केरे संरक्षण रिजर्व। वहीं तमिलनाडु के दो कौन से हैं? कराईवेट्टी पक्षी अभ्यारण्य और लॉन्गवुड शोला रिजर्व। तो इस तरह से अगर टोटल हम बात करेंगे भारत में अब कितने वेटलैंड्स को रामसर साइट में दर्जा मिल चुका है, तो टोटल 80 हो चुके हैं। अभी तक 75 थे, पांच और जुड़ गए तो अब 80 हो गए हैं। और सबसे ज्यादा रामसर स्थल कहाँ पर है? ये तमिलनाडु में है। संख्या में बात करोगे तो 16 है। और फिर उत्तर प्रदेश का नंबर आता है, यहाँ पे 10 है। अच्छा, ये रामसर स्थल कहाँ पर है? आपको बताए ईरान में है, जहां पर रामसर कन्वेंशन हुआ था 2 फरवरी 1971 1971 को आर्द्र भूमियों के संरक्षण के लिए। इसीलिए तो हम हर साल 2 फरवरी को विश्व आर्द्र भूमि दिवस के रूप में मनाते हैं। तो आज 2 फरवरी है, आज हम वर्ल्ड वेटलैंड डे के रूप में भी मना रहे हैं। अच्छा, ये तो आर्द्र भूमि की बात कर ली, वेटलैंड। आप में से हो सकता है कई स्टूडेंट ये पूछे कि आर्द्र भूमि होता क्या है, वेटलैंड है क्या? देखो, वेटलैंड को ही आप समझो, वेट मतलब गीला या नमी और लैंड मतलब भूमि। तो ऐसी भूमि जिसमें नमी हो, यानी कि एक दलदली भूमि क्षेत्र की बात हो रही है जहां पे पानी का ठहराव हो और वहां पे वनस्पति वगैरह भी उगती हो, तो उसे आप कहोगे आर्द्र भूमि स्थल। अच्छा अच्छा अब आपके मन में यह भी प्रश्न आ सकता है कि भारत में अभी टोटल वेटलैंड्स हो गए हैं जिनको रामसर साइट में शामिल किया जा चुका है, तो पहला वाला कौन सा था, यानी कि पहली रामसर साइट कौन सी थी भारत में? तो वो चिल्का लेक है, जो कि आपको मिलेगी उड़ीसा में, जो कि आप कहते हो कि भारत का सबसे बड़ी खारे पानी की झील है चिल्का लेक। तो ये सारे पॉइंट्स आपको याद रखना। चलो फिर बताओ, अभी हाल ही में भारतीय सेना के लिए मोबाइल ब्रिज सिस्टम जिसका नाम है सर्वत्र, इसको किसने लॉन्च किया? डीआरडीओ ने। तो सर्वत्र क्या है? ये एक मोबाइल ब्रिज सिस्टम है और इसको लॉन्च किया, इसको डिजाइन किया डीआरडीओ ने। और ये काम क्या आएगा? जैसे कि मान लो हमारी सेना जा रही है, उनके रास्ते में कोई नदी आ गया या कोई गड्ढा वगैरह आ गया, उनको उस पार जाना है, तो वहां पे ये टेम्परेरी पुल बना देंगे और उसके ऊपर से निकल जाएंगे। जैसा कि आप फोटो में भी देख सकते हो। और आपने अपने घर वगैरह में देखा होगा जो ट्रक वगैरह होते हैं, डंपर वगैरह होते हैं, जो मिट्टी वगैरह लेकर के आते हैं, तो जब मिट्टी खाली होती है तो पीछे की ट्रॉली ऊपर हो जाती है ना, तो उसी तरह से ये भी ऊपर हो जाएगा। मतलब ये ब्रिज है, ट्रक के ऊपर होता है, फिर ये उसे लिफ्ट करके नीचे ऐसे लेटा देते हैं, तो इस तरह से टेम्परेरी ब्रिज बन जाता है। और इनका निर्माण कौन कर रहा है? तो भारत अर्थ मूवर्स लिमिटेड जो बंगलुरु में है वो इसका निर्माण कर रहा है। देखो इसको लॉन्च तो डीआरडीओ ने किया है, समझना, इसका डिजाइन तो तैयार डीआरडीओ ने किया है, क्योंकि डीआरडीओ का काम प्रोडक्शन करना नहीं है। उसका काम क्या है डीआरडीओ का, पहले ये समझो। हमारी सेना के लिए आपको नई नई चीजों का आविष्कार करना है। हमने कहा ना उसकी फुल फॉर्म क्या होती है, रिसर्च एंड डेवलपमेंट। आप रिसर्च करो, हाँ कि ये नई चीज बन गई है, उसका डिजाइन दे दो, एक आध प्रोडक्शन करके दे दो, बाकी प्रोडक्शन और लोग कर लेंगे। जैसे 10 यूनिट बनानी है, 15 यूनिट बनानी है तो डीआरडीओ नहीं बनाएगी। तो इसीलिए मैंने कहा कि उसको लॉन्च किया या डिजाइन तैयार किया डीआरडीओ ने, और अब प्रोडक्शन करेगा कौन या प्रोडक्शन कर रहा है कौन, Bharat earth movers limited Bengaluru. और अभी डीआरडीओ के कार्य की जांच के लिए जो एक पैनल बना था, कौन, विजय राघवन पैनल, उन्होंने यही बात की थी कि आपका काम प्रोडक्शन का नहीं है, आप नई नई रिसर्च करो, क्योंकि ये काम और नहीं कर सकते हैं। देखो पहले डीआरडीओ की बात करते हैं। Defence research and development organisation, स्थापना होती है 1958 में, हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है और अध्यक्ष कौन है, समीर वी कामत है। और डीआरडीओ का मोटो क्या होता है, strength origin is in knowledge. और अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए कि भारत सबसे पहले किसे ब्रह्मोस मिसाइल बेच रहा है, तो आंसर होगा फिलीपींस को। और उसके बाद हमने सौदा किया इंडोनेशिया के साथ में, फिर हम इंडोनेशिया को बेचेंगे। तो पहला देश फिलीपींस, दूसरा इंडोनेशिया। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं अभी फरवरी 2024 में भारतीय वायुसेना के द्वारा वायु शक्ति 2024 अभ्यास का आयोजन कहाँ पे किया गया, तो आंसर होगा जैसलमेर में। बात कर रहे हैं यहाँ पे वायु शक्ति अभ्यास की, जिसका आयोजन किया भारतीय वायुसेना ने 17 फरवरी 2024 को, कहाँ पे, राजस्थान के जैसलमेर में। और इस बार ये एक्सरसाइज दिन और रात के समय किया। फिर आपसे पूछ रहे हैं अभी हाल ही में आरबीआई ने किस पेमेंट बैंक पर प्रतिबंध लगा दिया, तो आंसर होगा पेटीएम पेमेंट बैंक। तो अभी आरबीआई ने पेटीएम पेमेंट बैंक पर रोक लगा दी है, उसे बंद कर दिया है, बैन लगा दिया है। ध्यान से सुनना, मैं पेटीएम पेमेंट बैंक की बात कर रहा हूं, जहां पे आप पैसे वगैरह आपने डिपॉजिट करते हो, जो मतलब ये बैंकिंग सुविधाएं दे रहा था ना, अगर आप उसका इस्तेमाल करते हो तो उस पर बैन लगाया गया है। और आरबीआई ने कहा कि 29 फरवरी के बाद से कंपनी बैंकिंग सर्विस नहीं दे पाएगी। तो मतलब अगर आप बैंकिंग जो पेमेंट बैंकिंग है पेटीएम की उसको यूज़ करते हो तो जो भी लेन देन वगैरह करना है आपको कर लो, 29 फरवरी के बाद में नहीं कर पाओगे। और ऐसा क्यों किया आरबीआई ने, तो उन्होंने बैंकिंग नियमों का पालन नहीं किया। अब हो सकता है आप में से कुछ स्टूडेंट्स कहें कि नियमों का पालन नहीं कर रहे तो उन पे चार्जेस लगा देते। कई बार होते हैं ना बैंकिंग का पालन न करने पे 4 करोड़ की पेनल्टी लगा दी, किसी पे 80 लाख की लगा दी, तो ऐसे लगा देते। तो एक्चुअली में कई बार ये पेनल्टी लगा चुके हैं। होता है ना कई बार, जैसे आप स्कूल में गए हो या कोचिंग में गए हो, कई बार स्टूडेंट्स एक बार टीचर ने बोल दिया कि बेटा चुप हो जाओ, मस्ती मत करो, पढ़ाई कर लो, फिर भी वो नहीं सुन रहा, फिर मस्ती कर रहा है। फिर टीचर कहती है चुप हो जाओ, फिर उसको डंडा मार देते हैं, फिर भी चुप नहीं होता। फिर टीचर कहती है कि चुप हो जाओ, उन तो मुर्गा बना दूंगी, फिर भी चुप नहीं होता। तो फिर थकार करके उसको क्लास के बाहर ही निकालना पड़ता है। तो ऐसा ही इसके साथ हुआ कुछ। पेटीएम पेमेंट बैंक की बात करें, इसकी स्थापना हुई थी 28 नवंबर 2017 में और पेटीएम की पेरेंट कंपनी क्या है, 197 कम्युनिकेशन, और इसका हेडक्वार्टर नोएडा में है, संस्थापक विजय शेखर शर्मा है। और अगर आपसे कभी एग्जाम में पूछ ले, या वैसे आपको पता होना चाहिए कि, कि भारत का पहला पेमेंट बैंक कौन सा था, तो आंसर होगा एयरटेल पेमेंट बैंक था। ध्यान रखना ये। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में हमारे जो रक्षा मंत्री हैं राजनाथ सिंह, उन्होंने आईएनएस संध्या को कहाँ से कमीशन किया, तो आंसर होगा विशाखापत्तनम। तो अभी आंध्र प्रदेश के विशाखापत्तनम में समुद्र की निगरानी बढ़ाने के लिए भारतीय नौसेना के सर्वे वेसल आईएनएस संध्या को कमीशन किया गया। कमीशन किया मतलब इसे फाइनली सेना में शामिल कर लिया। और किसने किया, तो हमारे जो रक्षा मंत्री हैं राजनाथ सिंह ने। और आप कह सकते हो ये जो चार सर्वेक्षण पोत बनाए जा रहे हैं उनमें से ये पहला है। कौन बना रहा है? Garden Reach Ship Builders Limited Kolkata. तो आईएनएस संध्याक के बारे में कुछ पॉइंट्स हम बात करें तो इसके रेंज 11,000 किलोमीटर है और ये बंदरगाहों से लेकर समुद्री तटों तक की निगरानी करेगा। बंदरगाह मतलब इंग्लिश में बोलोगे तो पोर्ट। और जहाज में बोफोर्स गन लगी हुई है और ज़रूरत पड़ने पर इसमें चेतक हेलीकॉप्टर भी तैनात किया जा सकता है। वैसे आईएनएस संध्याक का पुराना वर्जन 1981 से 2021 तक इंडियन नेवी का हिस्सा रहा, जिसे 4 जून 2021 को रिटायर्ड कर दिया गया। तो इस शिप का मुख्य काम होगा सर्वे और नेविगेशन को बेहतर करना। ये समुद्र की गहराई में हाइड्रोग्राफिक सर्वेक्षण करके कई जानकारियां देगा और गहरे और उथले पानी में multi beam echo sounders produce करेगा और समुद्र में आ रहे किसी भी जहाज को ट्रैक कर सकेगा। तो ये सब इसकी खासियतें होंगी। आपको नाम याद रखना है, आईएनएस संध्याक इसका नाम है, जिसको अभी कमीशन कहाँ से किया गया, विशाखापत्तनम से। और हमारे रक्षा मंत्री ने किया, जिनका नाम राजनाथ सिंह है। पूछूं इनकी निर्वाचन क्षेत्र कॉन्स्टिट्यूएंसी कौन सा है, तो लखनऊ यूपी है। तो ध्यान रखना ये न्यूज़ आपकी। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं अभी हाल ही में सूरजकुंड शिल्प मेले का आयोजन ये कहाँ पे किया गया, तो आंसर होगा फरीदाबाद में। तो अभी हरियाणा के फरीदाबाद में अंतर्राष्ट्रीय सूरजकुंड मेले का आयोजन किया गया, जिसका उद्घाटन खुद हमारी राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने किया। तो भारतीय हैंडलूम और टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए ये वार्षिक मेला हरियाणा पर्यटन के द्वारा आयोजित किया जाता है और इस बार ये इसका सैंतीसवां थर्टी सेवेंथ नंबर का एडिशन है, संस्करण है। और इसमें थीम स्टेट इस बार रहा है गुजरात। ये मेला हर साल होता है, फरवरी महीने में हर साल ये होता है और यहीं पे होता है हरियाणा के फरीदाबाद में। ये आपको याद रखना है। एक और आपको याद रखना है, एक अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव, ये भी हरियाणा में होता है, हरियाणा के कुरुक्षेत्र में।